मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, मैं Dr.Vandana Ankodia, Government College Bundi. बच्चों, हम आयनिक ठोस में विद्यमान जो धनायन और ऋणायन है उनकी संख्या के आधार पर उनमें किस तरह से क्रिस्टलीय पाए जाते हैं, उनके कोऑर्डिनेशन नंबर क्या होता है, इसके बारे में पढ़ रहे थे। तो इसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए आज हम ए बी प्रकार के आयनिक यौगिक जो हैं उनकी संरचना के बारे में पढ़ेंगे। जिन आयनिक यौगिकों में धनायन ए तथा ऋणायन बी का अनुपात वन रेस टू वन होता है वह ए बी प्रकार के क्रिस्टल को बनाते हैं और वो ए बी प्रकार के आयनिक यौगिक हम उनको कहते हैं। इस प्रकार के यौगिकों में धनायन और ऋणायन दोनों की संयोजकताएं समान होनी चाहिए। फॉर एग्जांपल NaCl, यानी कि यहाँ पर Na भी है पॉजिटिव और Cl है यहाँ पर माइनस, तो इनका, इनकी संयोजकता समान होनी चाहिए और इनके जो कोऑर्डिनेशन नंबर है वो भी समान होगा। और इसका एग्जाम्पल है जैसे ज़ेड एन एस है, एन ए सी एल है, सी एस सी एल है, ये ए बी प्रकार के आयनिक यौगिक बनाते हैं और इसको हम तीन पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं। तो फर्स्ट हम लोग जो डिस्कस करेंगे वो सोडियम क्लोराइड का स्ट्रक्चर करेंगे। तो इसका जो त्रिज्या अनुपात है यानी कि जो रेडियस रेशो होता है वो पॉइंट फोर वन फोर से ज़ीरो पॉइंट सेवन थ्री टू के बीच में होता है और इसकी जो समन्वय संख्या होती है सिक्स रेस टू सिक्स होती है। सोडियम आयन की जो त्रिज्या है वो होती है ज़ीरो पॉइंट नाइन फाइव अंगस्ट्रॉम होती है और क्लोराइड की जो होती है त्रिज्या वो वन पॉइंट एट वन अंगस्ट्रॉम होती है। तो इसका जो त्रिज्या अनुपात निकाला है वो ये है ज़ीरो पॉइंट फाइव टू फोर, यानी कि त्रिज्या अनुपात का जो मान है, जो हमने इसका रेशो रखा है ज़ीरो पॉइंट फोर वन फोर से ज़ीरो पॉइंट सेवन थ्री टू उसके बीच में ही होता है, यानी कि इसमें छः इसकी जो समन्वय संख्या है या कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स होता है और जो इसका स्ट्रक्चर होता है वो ऑक्टाहेड्रल होगा। अब सेकंड पॉइंट है कि स्पष्ट है कि जो सोडियम आयन है छः क्लोराइड आयनों से तथा क्लोराइड आयन छः जो आपके सोडियम आयन्स हैं उनके साथ में ऑक्टाहेड्रल क्रिस्टलीय रूप में व्यवस्थित रहते हैं, जिनमें एन ए सी एल दोनों आयनों की समन्वय संख्या छः है, यानी सिक्स रेस टू सिक्स है। अब एन ए सी एल की संरचना में क्लोराइड आयन एक फेस सेंटर क्यूबिक यानी एफ सी सी संरचना बनाते हैं। ऐसी एक एकांक कोष्ठिका यानी चौदह क्लोराइड आयनों द्वारा बनी होती है, जिनमें से आठ क्लोराइड आयन घन के कोनों में तथा शेष ऋणायन जो होते हैं घन के फलक के केंद्र पर स्थित होते हैं। इस संकुल को हम क्लोज क्यूब पैकिंग या सी सी पी भी कहते हैं। इस प्रकार क्लोराइड आयन द्वारा निर्मित अष्टफलकीय छिद्रों अथवा रिक्तियों में सोडियम आयन रहते हैं।
अब यहाँ पर देखिए कि जो NaCl के प्रकार जो भी और भी जो क्रिस्टलीय संरचना बनाते हैं, जैसे NaI है, KCl है, RBI है, RBF है, AgF है, AgCl है, इस तरह की क्रिस्टलीय संरचना इनमें भी हमें देखने को मिलती है। तो अब हमने जो ऊपर जो डिस्कस किया था कि उसमें स्ट्रक्चर किस तरह से होगा, तो आप यहाँ पर देखिए कि जो आपका ब्लैक है वो आपका सोडियम है और जो आपका जो ये है वो क्लोराइड है। तो आप यहाँ पर देखिए कि यहाँ पर ये क्लोराइड है और एक सेंटर में प्रेजेंट है, जो कि हमने ऊपर पीछे चेक किया था। तो जो हमारा क्यूब है इसके चारों कोनों पे क्लोराइड है और इसके फेसेस हैं, ये फलक है, यानी कि हम बात करें यदि स्ट्रक्चर देखें तो ये इस तरह का स्ट्रक्चर है। अब इसके जो फेसेस हैं, तो फेसेस के अंदर आप ये देखिए कि आपको फेसेस के अंदर दिखाई देगा। यदि हम क्लोराइड को लें तो आप यहाँ पर देखिए ये क्लोराइड आयन हो गया, ये हो गया, ये हो गया, यहाँ हो गया, यहाँ हो गया, यहाँ हो गया, यहाँ, और बीच में इसके फलक पे यानी इसके यहाँ पर है। जबकि जो आपका जो सोडियम मॉलिक्यूल, सोडियम एटम है, उसे आप देखेंगे वो कहाँ पे प्रेजेंट है। सोडियम एटम को आप देखेंगे कि वो आपके यहाँ प्रेजेंट है। तो ये पूरा इसका स्ट्रक्चर है। अब प्रति एकांक कोष्ठिका में सोडियम और Cl की गणना हम कर सकते हैं, यानी कि ऊपर जो हमने देखा है तो जो हमारे घन के जो कोने हैं उसमें क्लोराइड आयन है, आठ आयन है, और फलक पर भी स्थित है क्लोराइड आयन। तो दो घन में स्थित जो शेयरिंग रहती है उनकी क्या शेयरिंग रहेगी, जो फलक फेसेस पे है उनकी शेयरिंग है। तो अब यहाँ पे जो एट क्लोराइड आयन है उनकी शेयरिंग है, तो eight upon one upon eight is equal to one हो गया। इसी तरह फलक पर यदि सिक्स क्लोराइड आयन है तो यहाँ पर थ्री हो गए, यानी फोर हो गए। इस प्रकार निरीक्षण करने पर ज्ञात होता है कि सोडियम आयन घन के किनारों पर स्थित है। घन का प्रत्येक किनारा चार घनों के मध्य साजित है तथा साथ एक सोडियम आयन घन के केंद्र में स्थित है। अब आप यहाँ पर देखिए कि एक घन के केंद्र में अब किनारों पर 12 सोडियम आयन है, यानी one upon two into twelve is equal to three हो गया। एकांक जो केंद्र में स्थित है वो वन हो गया, तो ये भी फोर हो गया, यानी फोर एस टू फोर, यानी हमारा जो रेशो था वन रेस टू वन वो हमें यहाँ पर मिल गया। अब अगला एग्जाम्पल है हमारे पास सीजियम क्लोराइड का। तो सीजियम की जो त्रिज्या होती है, जो रेडियस रेशो है, वो zero point seven three two से वन के बीच में होना चाहिए और जो समन्वय संख्या होती है एट रेस टू एट होनी चाहिए। तो त्रिज्या अनुपात यदि हम निकालें तो जो सी एस है उसका वन पॉइंट सिक्स एट होता है, जबकि क्लोराइड का वन पॉइंट एट वन होता है और हमारा जो है वो ज़ीरो पॉइंट नाइन थ्री थ्री यानी एक से कम होगा। तो इसी के बीच में आता है, रेंज के बीच में। और प्रत्येक जो सी एस आयन है, जो क्लोराइड है, उसके आठ आयनों से घिरा रहता है। अब इसकी जो एट एस टू एट रचना होगी। अब सी एस क्लोराइड में जो आठ कोनों पर स्थित होता है और धनायन जो है केंद्र में स्थित होता है। इस प्रकार ऐसा प्रतीत होता है क्लोराइड आयनों का संकुलन जो है बॉडी सेंटर क्यूब यानी बीसीसी होता है। वास्तव में आयनिक यौगिकों में इस प्रकार के संकुलन को हम सिंपल क्यूब कहते हैं, क्योंकि जो काय केंद्रीय घन संरचना यानी जो बॉडी सेंटर क्यूबिक स्ट्रक्चर होता है वो कॉम्प्लेक्स जो मेटल्स होती हैं उनमें पाया जाता है। और जहाँ घन के केंद्र में भी उसी प्रकार का आयन उपस्थित होता है जिस प्रकार के आयन कोने में पाए जाते हैं। तो आप यहाँ पर देखिए कि सी एस सी एल में C S ion C L का आकार लगभग समान होता है और सोडियम क्लोराइड के केस में ये था कि सोडियम का आकार छोटा होता है, क्लोराइड का कंपैरेटिवली उससे बड़ा होता है, लेकिन यदि हम सी एस सी एल की बात करें तो इसका जो आकार है वो लगभग बराबर होता है। यानी कि धनायन जो है बड़े आकार के घनीय क्षेत्रों में यानी रिक्तियों में फिट नहीं होगा। तो अब यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पे डॉटेड जो डार्क ब्लैक डॉट है वो आपका सीजियम को बताया, जबकि जो होल बना हुआ है वो क्लोराइड को इंडिकेट कर रहा है। तो अब इसकी एक घन की संरचना देखिए, ये इसके कोनों में है और सेंटर में आपका एक विद्यमान है सी एस। इसी तरह से सारे सेंटर में है, यानी यहाँ पे फेसेस पे सी एस नहीं है क्योंकि इनका अब प्रति एकांक कोष्ठ पे हम देखें तो सी एस सी एल के घन कोण कोनों पर आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं, प्रत्येक कोनों पर स्थित जो क्लोराइड आयन है। तो अब इसका यदि हम अपन एक कंट्रीब्यूशन देखें तो eight into one upon eight is equal to one आ गया। इस प्रकार प्रत्येक घन क्षेत्र में सी जी एन आयन का प्रति एकांकी योग एक होता है। अब सी एल जो उपलब्ध आयन है वो भी एक है, तो ये वन रिस टू वन हमें यहाँ पे देखने को मिलता है क्योंकि जो कि इसके सेंटर में बेस्ड होता है। अगला एग्जाम्पल हमारे पास आता है जिंक सल्फाइड का। तो इसका रेडियस रेशियो यदि हम देखें तो वो है ज़ीरो पॉइंट टू टू फाइव से ज़ीरो पॉइंट फोर वन फोर के बीच की रेंज में होता है। और यदि इसका कोऑर्डिनेशन नंबर देखें, रेशियो देखें तो फोर एस टू फोर होता है। यदि अब आप यहाँ पर इसका रेडियस रेशियो देखिए तो इसकी जो जिंक की जो जिंक आयन की जो रेडियस है वो ज़ीरो पॉइंट सिक्स नाइन है, जबकि इसकी one point nine seven zero है। तो रेशियो जो है पॉइंट ज़ीरो फोर ज़ीरो फाइव यानी कि इसी रेंज के अंदर आता है। अब सी एस में प्रत्येक जेड एन प्लस आयन जो है चार एस माइनस आयनों द्वारा प्रत्येक एस माइनस आयन जो है दोनों मतलब जिंक भी है जो चार सल्फ सल्फेट आयन के द्वारा घिरा होगा, इसी तरह से ये भी जिंक भी सल्फेट भी जिंक से घिरा है। यानी सल्फाइड आयनों की संकुलन में भिन्नता के कारण जिंक सल्फाइड दो संरचनाएं होती है, एक तो जिंक ब्लैंड संरचना, दूसरी होती है वुड्स संरचना होती है। तो जिंक ब्लैंड संरचना को यदि हम देखें तो यहाँ पर क्या होता है कि ये आप जो है एफ सी सी ए यानी कि फेस सेंटर पैकिंग होती है, इसके अंदर सी सी पी होती है और एस आयन जो होता है वो कोनों में विस्तृत है। आप यहाँ पर देखिए जिंक है, इधर, और यहाँ पर आपका जो कॉर्नर्स हैं उनमें आपका क्यूब के क्या प्रेजेंट है, जिंक प्रेजेंट है। यानी इस प्रकार संकुलन में प्रत्येक जेड सल्फाइड आयन के लिए दो चतुष्फलकीय छिद्र छिद्र बनते हैं। अतः चार जो सल्फाइड आयनों के लिए आठ चतुष्फलकीय छिद्र बनेंगे। अतः आठ में से केवल जो चार चतुष्फलकीय छिद्र एकांतर क्रम में जिंक प्लस आयन द्वारा भरे जाते हैं। इस प्रकार कुल आठ चतुष्फलकीय छिद्रों में से केवल जो चार छिद्र ही Z N plus two ion द्वारा भरे जाते हैं तथा शेष चारों जो छिद्र हैं वो खाली रह जाते हैं। तो आप इधर नीचे डायग्राम देखिए कि यहाँ पर यदि हम सिंपल एक डायग्राम की बात करें तो आप यहाँ पर देखिए कि सेंटर में यहाँ पर जिंक प्रेजेंट है और दोनों कॉर्नर्स के जो विपरीत कॉर्नर्स हैं उन पर हमारा जो है सल्फाइड आयन प्रेजेंट होता है। ठीक है, अब जिंक सल्फाइड में एस टू माइनस आयन की तुलना में जिंक प्लस आयन का जो आकार होता है वो बहुत ज़्यादा छोटा होता है और इसी वजह से जो धनायन की चतुष्फलकीय जो हो रिक्तियाँ होती है उसमें वह आसानी से चला जाता है। ऐसे लवण जिनमें ऋणायनों की अपेक्षा धनायन का आकार बहुत छोटा होता है, इस प्रकार की संरचना उसमें हमें देखने को मिलती है। जैसे C you C L है, सी यू बी आर है, सी यू आई है, इस प्रकार की जो स्ट्रक्चर्स हैं उन पर हमें देखने को मिलता है। अगला जो उसका स्ट्रक्चर होता है वुड्सजाइट संरचना है। तो वुड्सजाइट क्रिस्टल भी एक फोर वन फोर जो रेशो है उसका उसी की तरह के क्रिस्टल्स होते हैं, जहाँ पे जो सल्फाइड आयन है जेड माइनस जो है षटकोणीय निबिड़ संकुलन यानी एच सी पी में व्यवस्थित होते हैं। तो जो वुड्जाइट संरचना है वो भी प्रति सल्फाइड आयन को दो चतुष्फलकीय छिद्र होते हैं, अतः चार सल्फाइड आयनों के लिए आठ छिद्र बनाते हैं, किंतु इनमें से केवल चार चतुष्फलकीय छिद्रों में ही जो जिंक आयन है वो स्थान ग्रहण करते हैं, बाकी जो है होल के रूप में रह जाते हैं। जो जिंक ब्लेड तथा वुड संरचना में केवल इतना अंतर है कि जो जिंक ब्लेड में जो हमारे सल्फाइड आयन है उनका जो संकुलन है वो सी सी पी होता है, जबकि इसमें एच सी पी होता है। अब यदि हम इसकी संरचना देखें तो आप यहाँ पर देखेंगे कि ये हेक्सागोनल है। अब इसके बीच में आप यहाँ देखिए ये जिंक है और ये आपका सल्फाइड है। तो अब इस तरह की संरचना किस किसमें पाई जा, पाई जाती है? जिंक ऑक्साइड है, कैडमियम सल्फाइड है, बीओ है, इन सब के अंदर इस तरह की संरचना मिलती है। तो आप यहाँ पर देखिए डॉट्स जो ब्लैक डार्क डॉट्स हैं वो आपके जिंक आयन हैं और जो आपके होल्स हैं वो आपके सल्फाइड आयन हैं। तो आप यहाँ पर देखिए ये किस तरह से हेक्सागोनल, यदि हम इस स्ट्रक्चर को यहाँ पर देखें तो किस तरह से ये इसमें व्यवस्थित रहते हैं।
तो यहाँ पर देखिए कि ये जो चार हैं चतुष्फल के रूप में घिरा हुआ है, जबकि ये चार एच टू जो है चतुष्फल के रूप में जिंक द्वारा घिरा हुआ रहता है। अब बात आती है ए बी टू प्रकार के आयनिक क्रिस्टल्स के बारे में। इस प्रकार के जो यौगिक में जो धनायन ऋणायन है दोनों की संयोजकता समान नहीं होती है, यानी कि बी की तुलना में ए की संयोजकता का मान दुगना होता है, यानी कि ए आयनों की तुलना में बी आयनों की संख्या दुगनी होती है, अर्थात बी की तुलना में ए की समन्वय संख्या दुगनी होती है। यानी कि इस तरह के एग्जाम्पल है कैल्शियम फ्लोराइड है या टाइटेनियम ऑक्साइड है, इस तरह के एग्जाम्पल इसमें हमें देखने को मिलते हैं। यदि हम कैल्शियम फ्लोराइड या फ्लोराइड संरचना देखें तो आप यहाँ पे रेडियस रेशो देखिए, तो रेडियस रेशो में हमें मिलती है, डिफरेंस देखने को मिलता है ज़ीरो पॉइंट सेवन थ्री और इसका रेशो होता है एट रेस टू फोर। यहाँ पर जो कैल्शियम आयन है वो घन के कोनों पे तथा फलकों के केंद्र पर स्थित होता है। इस प्रकार कैल्शियम आयन जो है वो क्लोज क्यूब पैकिंग यानी सीसीपी संरचना बनाते हैं। जो कैल्शियम आयन द्वारा निर्मित सभी चतुष्फलकीय छिद्रों में फ्लोराइड आयन स्थित होता है। स्पष्ट है कि फ्लोराइड आयन चार कैल्शियम आयनों द्वारा घिरा रहता है, यानी कि F minus की जो समन्वय संख्या है वो चार होती है। अब थर्ड पॉइंट आता है कि प्रत्येक कैल्शियम के सापेक्ष दो चतुष्फलकीय छिद्र होते हैं तथा प्रत्येक में जो फ्लोराइड आयन स्थित होता है। इस प्रकार जो कैल्शियम आयन है और फ्लोराइड आयनों का जो अनुपात होता है बच्चों वो वन रेस टू टू होता है, जो कि कैल्शियम फ्लोराइड के अनुसार होता है। अब यदि हम इसका स्ट्रक्चर देखें तो जो फ्लोराइड आयन है वो चार कैल्शियम आयनों द्वारा घिरा हुआ है। अब पीछे अपन इसका स्ट्रक्चर देखें, पहले यहाँ पर एग्जांपल देख लीजिए, जैसे बेरियम फ्लोराइड है, बेरियम क्लोराइड है, स्ट्रोंशियम क्लोराइड है, कैडमियम फ्लोराइड है, एच जी एफ टू है, इन सब के अंदर इस तरह की संरचना हमें देखने को मिलती है। तो कैल्शियम फ्लोराइड में आप यहाँ पर देखिए कि जो डॉटेड है, डार्क स्पॉट जो बने हुए हैं वो कैल्शियम आयन है। ये वन टू जो क्यूब में है, साथ में इसके सेंटर में एक है। इसी तरह से यहाँ पर देखिए ये फेस में है, यहाँ फेस में है। और जो आपके जो फ्लोराइड आयन है, तो फ्लोराइड आयन की पोजीशन देखिए, यदि हम एक क्यूब के अंदर देखिए, जो इसके चार चार पोर्शन है, यदि हम एक क्यूब में देखें तो सेंटर में तो कैल्शियम है और चारों तरफ ये फ्लोराइड से चार एट फ्लोराइड से ये घिरा हुआ है, तो उसकी संरचना इस प्रकार की होती है। अब रुटाइल जो संरचना की यदि हम बात करें तो आप इसके अंदर देखेंगे कि जो रेडियस रेशो होता है वो 0.414 से जो है आपका पॉइंट सेवन थ्री टू जो है इसके बीच में होता है। जो जो रेडियस रेशो होता है six raise to radius ratio जो होता है वो इसके बीच में होगा, और जो समन्वय संख्या या कोऑर्डिनेशन जो है वो सिक्स रेस टू थ्री होता है। तो टाइटेनियम ऑक्साइड का नाम है रुटाइल है, और टाइटेनियम ऑक्साइड की संरचना को रुटाइल संरचना हम कहते हैं।
और इस संरचना में प्रत्येक टाइटेनियम आयन छः ऑक्साइड ऑक्साइड आयनों के अष्टफलकीय रूप से घिरा होता है। प्रत्येक ऑक्साइड आयन है तीन टाइटेनियम आयनों के समतल त्रिकोणीय प्लेनर व्यवस्था में घिरा रहता है। इस प्रकार जो रुटाइल संरचना में भी दो भिन्न एकांक कोशिकाएँ होती हैं। अब यहाँ पर आप स्ट्रक्चर देखिए कि किस तरह का है कि एक प्लेनर है, सेंटर में आप यहाँ पर देखिए आपका ऑक्साइड आयन है और ये तीन जो आपके टाइटेनियम आयन हैं उनसे ये घिरा हुआ है। <clears throat> अगला एग्जाम्पल है हमारा कैडमियम आयोडाइड। इसका जो रेडियस रेशो है वो 0.45 है और समन्वय संख्या सिक्स रेस टू थ्री होती है। और इसको बच्चों अपन डायरेक्ट डायग्राम देखते हैं। तो डायग्राम में देखिए, पहले तो हम एग्जांपल देखते हैं, जैसे मैग्नीशियम ब्रोमाइड है, मैग्नीशियम आयोडाइड है, कैडमियम क्लोराइड है, कैल्शियम आयोडाइड है, इन सब में इस तरह की संरचना पाई जाती है। ये लेयर स्ट्रक्चर्स होता है और इसमें जो आप जो ये है, ये कैडमियम है और जो होल्स हैं वो आयोडाइड है। तो इसमें देखिए आप किस तरह से इनकी जो संरचना है वो पूरी आपको दिखाई देगी। तो कैडमियम में क्या होता है कि जो परमाणु छः आयोडीन परमाणु द्वारा अष्टफलकीय रूप से घिरा रहता है। प्रत्येक आयोडीन के निकट में कैडमियम परमाणु ऐसे पिरामिड के आधार के कोनों पर स्थित होते हैं जिनके सिर पर आयोडीन परमाणु स्थित होते हैं। अतः सी डी आई टू की संरचना है वो कॉन लाइक होती है और सैंडविच जैसा होता है, इसीलिए जिसका संगठन है सी डी आई टू है। प्रत्येक सैंडविच में एक सतह आयोडीन परमाणु की, फिर एक सतह कैडमियम परमाणु की और प्रत्येक सतह वापस आयोडीन परमाणु की होती है। इस प्रकार सैंडविच परत विद्युत उदासीन होती है। इन सैंडविचों के मध्य वांडरवाल बल कार्य करते हैं। तो बच्चों, आज हमने विभिन्न स्ट्रक्चर के बारे में पढ़ा। नेक्स्ट वीडियो में हम इसके आगे पढ़ेंगे। धन्यवाद।